तनी सिंदूर लगा लीजिए, तनी कस के सिंदूर लगाइएगा, वो यहाँ तक लगा लीजिए, सिंदूर लगवाता होगा और वीडियो बनाता होगा और ओकरा से ऊ ऊक ऊक के ऐसे ऐसे करके उंगली से बोलवाता होगा कि बोलो ना, बोलो ना कि हाँ वो आदमी हमको ऐसे करता है, बोलो ना। ये सब है यहाँ पे। हाँ, कुछ यूट्यूबर्स हम बता रहे हैं, कुछ यूट्यूबर्स, अब इसमें भाई लोग का कोई दोष नहीं है, हाँ, या फिर जो भी हमारे समाज के कुछ ऐसे व्यक्ति हैं उन लोग का कोई दोष नहीं है। कुछ जाहिल टाइप के यूट्यूबर्स जो गांव देहात से उठे हैं और देखिए आठवां पांचवा पास है, माइक ले लिया, बोले के लूर नहीं, व्यूवर्स के चक्कर में हमारे बिहार के सब यूट्यूबर्स को बदनाम करने का काम कर रहे हैं। आप भी यूट्यूबर ना है भैया, पत्रकार है ना है जी, काम बढ़िया कर रहे हैं, तो देख लीजिए यही है बस समाज। न हलो मानसिकता, न मैया बाबू पढ़ा के तोरा भेज को हल। अरे वो बच्ची के कहती है कि मुँहवा में कुछ लपेट ले बेटा, सही बोल रहे हैं कि नहीं, एकदम दिल से बोलिएगा। उस बच्ची को मुंह में कुछ लपेट देते हैं तब बोलते हैं कि ये एक बच्ची है 11 साल की है। माने एक तरफ आप समाज को कहते हैं कि हम इज्जत दे रहे हैं, एक तरफ समाज के लेने का काम कर रहे हैं, क्या है भैया?
नमस्कार, Divya Nation देख रहे हैं आप। तो हमारे साथ अभी bhojpuri इंडस्ट्री के विलेन, काफी चर्चित सोशल मीडिया पे विवादित बयान को लेकर चर्चित रहते हैं, वायरल वीडियो होते रहता है, वही समीर चौधरी हैं। स्वागत है आपका।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।
तो अभी वर्तमान में एक बिहार को शर्मसार करने वाली खबर सामने आई है सिवान से, जहां पर एक 44 साल के जो युवक हैं, मर्द हैं, कुछ भी कह लीजिए, 44 साल के हैं और एक 11 वर्षों की लड़की है, बच्ची है, जिसके साथ इस तरह से व्यवहार किया जाता है जो शर्मसार कर गया पूरे बिहार को। तो इस पे क्या कहना चाहेंगे?
का मने धर पकड़ के शादी किया था क्या? हैं, कहाँ के लिए जो पूरी बूंदिया खैली है लोकर गांव में जा जाके? देखिए, हम सबसे पहले आपके बताएं कि जो यूट्यूबर्स है ना अपने बिहार का, पूरा बिहार के बेड़ा यही गरक करता बा। एगो बच्ची है जकर पेटवा में सांप हले, लेकिन सांप था नहीं, समीर चौधरी जानता है, उसके पेट में इन्फेक्शन था और हुआ जा जा के यूट्यूबर सब वीडियो बनावे के चक्कर में सांप था, सांप था, ढिमका था, बुर्ज खलीफा था, तेरी माँ, देखते हैं अफरा तफरी मचा दिया था। वो बच्ची गए तो रोने लगी कि चाचा हमको बचा लीजिए, पूरा रोने लगी हमको देख के। तो हमर हियाँ से रोबाई निकल ले, तुरंत बच्ची के गाड़ी में बैठा कर लावल गेले क्यूरिस हॉस्पिटल, पटना का इतना बड़ा हॉस्पिटल में उसको हमने भर्ती करवाया, इलाज हुआ। आज देखिए ना, जेकर शादी कही थी बचवा के, हम पूछते हैं कि के लाख रुपया ओकर माए बाप कर्जा लिया होगा, 50,000, 1 लाख। जितने भी यूट्यूबर्स गए वो चाहते हैं ना तो 1 मिनट में ओकर कर्जा मुक्त हो जाता और बच्चे को माँ के गोद में दे दिया जाता है। ये सब तो काम आप लोग नहीं कर रहे हैं। काम क्या किए हैं जाके, तो खाली वो बच्ची को शर्मनाक करने का। अगर बच्ची का अगर अभी जान का कुछ नुकसान हुआ, जितना यूट्यूबर्स गया जो हीरो बन रहा है, हीरोइन बन रहा है, जा बता दे रहे हैं सबका दांत झरा जाएगा। हाँ, अगर करना है तो जाके वहां पे उनकी माता का माता से पूछिए कि के रुपया के योगदान हलवा चाची, के रुपया कर्जा ले वाली जो तोरा बेटी के साथ। और उस बेटी को हम सलाम करते हैं, सलाम करते हैं वो बेटी को कि आज के डेट में जो नालायक बेटा लोग जो होते हैं, जो अपने देखते हैं कि जमीन के लिए अपने भाई अपने बाप से लड़ते रहता है, हाँ, अपने माता से अभद्र तरीके से बोलता है आगे मग, देखते होंगे ना।
ये बेटी को देखिए ग्यारह साल की उम्र में अपने माता पिता का कष्ट को ना देखते हुए अपने आप को समर्पित कर दिया। बाल मतलब सोचिए कि इतना मतलब बाल इतना छोटा बालक होने के बावजूद भी मानसिकता कितना अच्छा हले है।
बौद्धिक रूप से कितना?
सलाम करे बेटा हम तोरा, हाँ कि तोरा निहन निहन हम ऐसे भी एक समाज में कि हमारे जो बेटी लोग होती है ना, दम ऐसने ऐसने होती है, अपने माता पिता को कभी कष्ट में नहीं देखना चाहती है। हाँ, उसके लिए उसको अपना खून भी काहे नहीं देना पड़े। देखिए ना, दे दी ना, वो गई उससे जाकर शादी कर ली। अब हम ये पूछते हैं कि आखिर में उस समाज में जहाँ पे शादी हुआ था, क्या कोर्ट मैरिज होले हल? पूछ रहे हैं आपसे, कोर्ट मैरिज हुआ था?
नहीं।
कैसे हुआ था? पूरी बुंदिया के साथ? अरे तो पूरी बुंदिया खा के खेत में हक दिली, ओकर बाद आज फंसा दिली पंडित जी के। आए पंडित जी तो बेचारा कर्जा दिया होगा। अब पंडित जी का मानसिकता क्या था, पंडित जी का क्या, पंडित जी का हम न्यूज़ देखें, वो बोला कि हम किसी तरह का शोषण नहीं किए हैं। वो ठीक हो, वो मेडिकल के जांच बैठेगा, हाँ, लेकिन अगर गलत किए होंगे, लेकिन हमारा कहना है कि ऐसे बहुत से न्यूज, ऐसे ऐसे न्यूज है, हाँ, तो कुछ यूट्यूबर्स लोग जाके इसको शर्मनाक तार तार करने का काम कर रहे हैं, जिसमें क्या हो रहा है, उस बच्ची का चेहरा बाजार में बिक गया। अब है बाजार में उसका धिजिया धजिया उड़ा दिया गया। न हलो मानसिकता, न मैया बाबू पढ़ा के तोरा भेज को हल। अरे वो बच्ची के कहती है कि मुहवा में कुछ लपेट ले बेटा, सही बोल रहे हैं कि नहीं, एकदम दिल से बोलिएगा। उस बच्ची को मुंह में कुछ लपेट देते हैं तब बोलते हैं कि ये एक बच्ची है ग्यारह साल की है। माने एक तरफ आप समाज को कहते हैं कि हम इज्जत दे रहे हैं, एक तरफ समाज के लेने का काम कर रहे हैं, क्या है भैया, का हो? माने एगो यहाँ एकदम सोच चली थी ना प्रदर्शन के, अभी कुछ सारा यूट्यूबर जाएगा वहां, वो बच्ची के बैठाएगा, बोलेगा देखिए हम बता दे रहे हैं कि तनी सिंदूर लगा लीजिए, तनी कस के सिंदूर लगाइएगा, वो यहाँ तक लगा लीजिए, सिंदूर लगवाता होगा और वीडियो बनाता होगा और ओकरा से ऊ ऊ ऊक ऊक कैसे ऐसे करके उंगली से बोलवाता होगा कि बोलो ना, बोलो ना कि हाँ वो आदमी हमको ऐसे करता है, बोलो ना। ये सब है यहाँ पे। हाँ, कुछ यूट्यूबर्स हम बता रहे हैं, कुछ यूट्यूबर्स, अब इसमें भाई लोग का कोई दोष नहीं है, हाँ, या फिर जो भी हमारे समाज के कुछ ऐसे व्यक्ति हैं उन लोग का कोई दोष नहीं है। कुछ जाहिल टाइप के यूट्यूबर्स जो गांव देहात से उठे हैं और देखिए आठवां पांचवा पास है, माइक ले लिया, बोले के लूर नहीं, व्यूवर्स के चक्कर में हमारे बिहार के सब यूट्यूबर्स को बदनाम करने का काम कर रहे हैं। आप भी यूट्यूबर ना है भैया, पत्रकार है ना है जी, काम बढ़िया कर रहे हैं, तो देख लीजिए यही है बस समाज।
मतलब कहने का अर्थ यही है कि टीआरपी के चक्कर में, व्यूज कमाने के चक्कर में, दो रुपए आमदनी के चक्कर में आप कहीं बिकिए नहीं, अपने ईमान को मत खोइए और किसी परिवार का वैसा हाल आचरण मत बिगाड़ दीजिए जिससे कि कोई इस दुनिया में, इस राज्य में जीना अपने आप को एक जहर सा महसूस करने लगे, महसूस करने लगे ऐसा जो वह अपने जिंदगी को गंवाने पे महसूस करने मजबूर हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए। खासतौर पे देखा जाता है कि वर्तमान समय में माइक और वक्ताओं की संख्या अधिक हो गई। क्या वास्तविक में वक्ताएं या फिर माइक की संख्या उचित, अ, मतलब अधिक हो जाना यह उचित है?
जिस प्रकार मोबाइल बहुत अच्छा भी है तो मोबाइल खराब भी है। हाँ, जिस प्रकार ये माइक चौथा स्तंभ जिसको बोल रहे हैं, ये समाज के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन कहीं ना कहीं यही एक दिन लगता है समाज को बेड़ा गर्क करेगा, क्योंकि कुछ जाहिल टाइप के लोग जो अपने आप को समझते हैं कि हम बड़का रेबिस के बेटा हो गए हैं, बड़का हम पत्रकार हो गए लिखे, हाय कुछ हो ना, कुछ नहीं हो तुम लोग।
हमारे सामने अगर महिला बैठी हो ना तो अभी हम थोड़ा तार तार कर देते गाड़ी दे दे के, लेकिन हम गाड़ी अब नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि हमारे भाई लोग कुछ बोलते हैं कि भैया आपके मुंह से गाली अच्छा नहीं लगता। चल ना देबो गाड़ी, लेकिन हमरा ये सब बर्दाश्त ना होबो भाई, बर्दाश्त नहीं होगा। कैसे? हमारे समाजे के बेटी है, समाज के बहन है, ग्यारह साल उम्र है, ओकर मुंह पे पर्दा रख देना चाहिए था, तो उसको पर्दा न रखते हुए सिंदूर करवा रहा है, ये करवा रहा, वो करवा रहा है, हाँ बुलवा रहा, उंगली कर करके बुलवा रहा, ये नहीं कह रहा कि कितना कर्जा लिया गया था, बोलिए हम लोग सब मिलकर माफ करवा देते हैं, आप पढ़ाई लिखाई कीजिए, स्वतंत्र हो जाइए। धन्यवाद।
वहां पैर खींचने की बात कही जाती है, वही समीर चौधरी का कहना था। और इस तरह की घटना न हो इस राज्य में किसी बेटी, किसी बहू, किसी परिवार के साथ। और ऐसी इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि लोगों को यह सूचना मिले कि किस तरह से अपना परिवार को देखते हैं लोग, उसी तरह से दूसरे का परिवार को भी देखें और र- जीवन जीने दे। ऐसी तमाम अपडेट के लिए आप Divya Nation को देखते रहे। Like, comment, share and subscribe करना ना भूलें।